नमस्कार, दूरदर्शन मध्य प्रदेश में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं गिरिराज शर्मा। तो दर्शकों, अब हम चर्चा को आगे बढ़ाते हैं अपने न्यूरो डॉक्टर्स के साथ और उनसे हम जानेंगे क्या आमतौर पर बीमारियां इस क्षेत्र में होती हैं और कैसे इनसे हम आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। डॉक्टर स्नेहल, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे डॉक्टर स्नेहल के Neurosurgery आमतौर पर क्या होती है?
जैसा कि Neurosurgery के बारे में एक आम आदमी या आप सभी सोचते होंगे, जानते होंगे, न्यूरो मतलब सामान्यतः इसको हम ब्रेन से संबंधित मानते हैं। ये बात बिल्कुल सही है, न्यूरो ब्रेन की एक प्राइमरी विधा है, लेकिन इसके साथ इसमें स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइन तथा हाथ पैर की जो नसें हैं, इससे संबंधित जो रोग हैं, जो लक्षण हैं, जो समस्याएं हैं, उसका भी निदान किया जाता है। एक सामान्य परिस्थिति में एक Neurosurgery की अगर अपन बात करें तो ब्रेन, स्पाइन तथा हाथ पैर की नसों से संबंधित जो भी समस्याएं होती हैं, ये सब Neurosurgery में शामिल की जाती हैं। सामान्यतः Neurosurgery की आवश्यकता बहुत कॉमन जो चीज़ें होती हैं, जैसे सिर की चोट हो गई, सब ब्रेन हेमरेज हो गया, ब्रेन ट्यूमर हो गया, गर्दन का दर्द, कमर का दर्द, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, स्पाइन की इंजरी, कम पैरों में दर्द, शियाटिका, हाथ पैर में झुंझुनाहट, इन सब समस्याओं से संबंधित जो चीज़ें होती हैं वो सामान्यतः Neurosurgery में आती है, जिनके लिए न्यूरोसर्जिकल परामर्श की आवश्यकता होती है।
जी बिल्कुल। अगर हम बात करें सिर की चोट की तो क्या इसके आमतौर पर कारण होते हैं, क्योंकि आपके पास कई तरीके के पेशेंट्स आते हैं, तो आमतौर पर सिर की चोट के क्या कारण देखने में आते हैं और किस तरीके से इसका सफल इलाज किया जाता है?
ये आपने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया है जिसमें आपने सिर की चोट के बारे में कहा है। आप जानते हैं ये हमारा 130 करोड़ लोगों का देश है, जिसमें बहुत ज़्यादा जनसंख्या है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है और बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं। अपने देश में सर की चोट का सबसे बड़ा कारण रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट है। जिस तरह से हम लापरवाही से गाड़ी चलाते हैं, जिस तरह से हम केयरलेस होकर के गाड़ी या कार चलाते वक्त हम मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, इससे बहुत सारे एक्सीडेंट होते हैं। इसमें सर में चोट आती है जो कई मौक़ों पर जानलेवा भी साबित होती है। इस चीज़ संबंध में हमारी सरकार ने बहुत आवश्यक कदम उठाए हैं, कानूनों को कड़ा किया है। आम पब्लिक को, आम जनता को, सबको ये मार्गदर्शन दिया जा रहा है कि आप हेलमेट का इस्तेमाल करें, सीट बेल्ट का उपयोग करें, गाड़ी चलाते वक्त एवं कार चलाते वक्त मोबाइल का इस्तेमाल ना करें। ये एक बहुत बड़ा स्टेप है जिससे हम अपनी सर की चोट को बचा सकते हैं तथा अपना तथा अपने परिवार तथा समाज में होने वाले नुकसान को अपन बचा सकते हैं। अब जैसा मैं ये कहूँगा, सर की चोट में सामान्यतः किस तरह के लक्षण होते हैं। देखिए, सर की चोट सामान्यतः तीन चार मुख्य लक्षणों से प्रेजेंट होती है, जिसमें एक होता है आ, आ, उल्टी आना, झटके आना, नाक या कान से खून निकलना तथा बेहोश हो जाना।
जी।
इन चारों, ऐसा नहीं है कि सर की चोट सिर्फ इन चार लक्षणों तक सीमित है, पर इन चारों में से किसी भी एक लक्षण का अगर आपको आता है, ऐसा लगता है आपको सर में चोट लगी है, सर में कहीं किसी चीज़ से टकराया है या किसी तरह का कोई घाव लगा है, तो उन परिस्थितियों में अगर इनमें से कुछ भी आपको होता है तो ज़रूर अपने डॉक्टर से संपर्क करें। सर की चोट बहुत गंभीर चोट समस्याओं में मानी जाती है, इसको कभी हल्के में ना लें और उसका समुचित इलाज कराएं।
बिल्कुल। आमतौर पर डॉक्टर एक शब्द सुनने में आता है ब्रेन हेमरेज, अगर हम फिल्मों की बात करें तो कई फिल्में भी इस पर बनाई गई हैं, तो ब्रेन हेमरेज क्या है इसके बारे में आप दर्शकों को बताएं।
बिल्कुल सही कहा आपने, ब्रेन हेमरेज एक सामान्य आदमी की भाषा में ब्रेन में खून का रिसाव होना, खून का जमा होना है। ये तो आप सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में खून की नसें होती है जो शरीर से ऑक्सीजन, हार्ट से ऑक्सीजन ले जा करके पूरे शरीर में ऑक्सीजन की सप्लाई करती है। लेकिन जब ये खून की नसें अपना खून, जो खून होता है वो खून की नसों को छोड़कर किसी और जगह जमा हो जाता है, स्पेशली अगर ब्रेन में जमा होता है तो वो ब्रेन हेमरेज कहलाता है। ये सामान्यतः सर की चोट के कारण होता है, कई मौकों पे ब्लड प्रेशर बढ़ने के कारण होता है, कई मौकों पे अपन खून पतला करने की दवाई चलती है, उसके बाद अगर सर की चोट लग जाए तो उसके कारण भी ब्रेन हेमरेज होता है। ऐसा नहीं है, ये बात सही है कि ब्रेन हेमरेज के कारण ये गंभीर समस्या कहलाती है, पर ऐसा नहीं है कि इसके कारण सब कुछ खत्म हो गया है। इसका डेफिनेटली इलाज संभव है। अगर समुचित उचित समय पर उचित परामर्श लिया जाए तो इससे इलाज संभव है। इससे इलाज के बाद तथा ऑपरेशन के बाद मरीज की जान बचाई जा सकती है तथा मरीज को पूर्णतः रूप से स्वस्थ किया जा सकता है।
जी डॉक्टर साहब, जैसा कि अभी आपने ब्रेन हेमरेज के बारे में बताया, आमतौर पर एक समस्या और देखने में आती है न्यूरो से संबंधित, वो होती है ब्रेन ट्यूमर। तो किस तरीके से ब्रेन ट्यूमर को ट्रीट किया जाता है और ब्रेन ट्यूमर होता क्या है?
ट्यूमर का मतलब होता है शरीर में किसी भी कोशिका का एबनॉर्मल तरीके से या अनियमित तरीके से बढ़ जाना। ट्यूमर का मतलब हमेशा जानलेवा नहीं होता। ट्यूमर दो प्रकार के होते हैं, एक जो कैंसर के लक्षण देते हैं और एक जो बिना कैंसर के होते हैं। चूंकि अपना जो मस्तिष्क होता है ये क्लोज कैविटी की तरह, एक क्लोज रूम की तरह होता है, इसलिए अगर कोई भी कोशिका अगर उसमें बढ़ेगी तो वो एक चिंताजनक बात होती है। ऐसे केसेस में जिसमें कोई भी कोशिका बढ़ जाती है, चाहे ब्रेन की झिल्लियों से या ब्रेन की अंदरूनी कोशिका, तो वो एक गांठ का स्वरूप ले लेती है और गांठ के कारण दिमाग पे दबाव बनता है और उसके कारण सारे लक्षण उत्पन्न होते हैं। इस तरह के लक्षणों में सर दर्द संभव है, उल्टी संभव है, मिर्गी संभव है, एक तरफ का लकवा संभव है, बोलने सुनने में दिक्कत आना संभव है। ये सारी समस्याएं ब्रेन ट्यूमर के कारण हो सकती हैं। लेकिन अगर हम लक्षणों को नज़रअंदाज ना करें, समुचित समय पर परामर्श लें तथा कंसर्न स्पेशलिस्ट से मिले तो इसका पूर्णतः इलाज संभव है। जैसा मैंने पहले आपसे कहा कि कैंसरस और नॉन कैंसरस, अगर नॉन कैंसरस है तो गांठ के संपूर्ण निकालने से मरीज पूर्णतः स्वस्थ हो सकता है, उसके आने वाले जीवन में उसको किसी तरह के कोई खतरे का सामना नहीं करना पड़ता। जहां तक सवाल उठता है कैंसरस का, अगर वो छोटी गांठ है, फैली हुई नहीं है, तो उस परिस्थिति में भी पूरी तरह से गांठ को निकालने से मरीज का संपूर्ण जीवन काफ़ी हद तक बचाया जा सकता है तथा उसका जीवन शैली या क्वालिटी ऑफ लाइफ जिसे कहें उसे बहुत हद तक अपन इंप्रूव कर सकते हैं।
बिल्कुल।
किसी कारणवश अगर लेट भी हो गए हैं, कैंसर फैल भी चुका है, तो भी साइंस की इस विधा में कैंसर का काफ़ी बड़ा हिस्सा निकाला जा सकता है तथा बाद में उसको सिकाई अथवा इंजेक्शन जिसे हम कीमोथेरेपी कहते हैं उससे द्वारा भी इसको ट्रीट किया जा सकता है।
बिल्कुल। आमतौर पर यह समस्या बहुत देखने को मिलती है, नसों में झुनझुनी हो गई या सूजन हो गई, तो ये क्या होता है और किस तरीके से इसका इलाज करते हैं?
मैंने जैसा पहले कहा आपसे, Neurosurgery में ब्रेन, स्पाइन तथा हाथ पैर की नसों की समस्याएं शामिल की जाती हैं। ब्रेन की बात तो मैंने आपसे कर ली, अब आता है हमारे स्पाइन के बारे में। स्पाइन हमारी एक करोड़ रज्जु है जिसमें ऊपरी जो सतह होती है वो बोन की होती है तथा अंदर जो है हमारी जो नसें रहती है जो ब्रेन को और हाथ पैर को जो संचार पहुंचाती हैं उसको कनेक्ट करती है, जिसको हम स्पाइनल कॉर्ड की बात करते हैं। चूंकि जो स्पाइन होता है अपना, उसमें दो गुरिया जो, जो वर्टिब्रल बॉडी बोलते हैं, उसके बीच में एक छोटी सी गादी होती है, एक कुशन होती है, जो उनके बीच में शॉक एब्जॉर्बर या फिर कनेक्टेंट का काम करती है। ये जो गुरिया रहती है, जब किसी परिस्थिति में ये फट जाती है स्ट्रेस के कारण या घिस जाती है या फिर किसी चोट के कारण ये जब बाहर निकलती है तो पीछे से ये नसों को दबाती है, उसके कारण ये सारे लक्षण उत्पन्न होते हैं। जैसे लक्षण आपने अभी मुझसे कहा कि गर्दन में दर्द होता है, हाथ पैर में झुंझुनाहट आती है, कमर में दर्द होता है, किसी एक पैर में अथवा दोनों पैरों में दर्द जाता है, कई मौकों पे बहुत सीवियर होता है तो इसके कारण पेशाब अथवा निस्तार में भी प्रॉब्लम आ सकती है। ये सारी चीज़ें सामान्यतः स्पाइनल कॉर्ड से संबंधित रहती हैं। जब नसें दबती हैं या नसों में हड्डी बढ़ने के कारण नसों में दबान आता है अथवा सूजन आती है तो ये सारे लक्षण उत्पन्न होते हैं।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, चलते चलते अगर आप दर्शकों को न्यूरो से संबंधित कोई संदेश देना चाहें तो क्या कहेंगे?
सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहूँगा, एज अ डॉक्टर हर चीज़ का इलाज संभव है, हर चीज़ के लिए उचित समुचित सुविधाएं और सारी चीज़ें संभव है, लेकिन मैं आपसे हमेशा ये निवेदन करूंगा कि इस तरह की परिस्थिति ही ना उत्पन्न हो कि आपको डॉक्टर तक आना पड़े। उसके लिए जैसा मैंने पहले कहा, सबसे ज़रूरी है सर की चोट के लिए कानून का पालन करें, हेलमेट का उपयोग करें, सीट बेल्ट का उपयोग करें, मोबाइल का उपयोग ना करें जब आप गाड़ी चला रहे हो और ड्राइव कर रहे हो। दूसरी बात, कमर और गर्दन के दर्द के लिए ये उम्र से संबंधित समस्याएं हैं जो उम्र के साथ धीरे धीरे हड्डी अथवा नसों के घिसने के कारण होती है। इसके लिए एक्सरसाइज करें, अपना डेली पोस्चर सुधारें, किसी एक पोस्चर में बहुत ज़्यादा ना झुकें या किसी एक पोस्चर में बहुत ज़्यादा ना काम करें, अपनी एक्टिविटी को मॉडिफाई करके रखें, तो इससे बहुत सारी समस्याओं से अपन बच सकते हैं। और अगर किसी कारणवश इन समस्याओं में अपन फंस भी जाते हैं या किसी कारण से ये समस्या हो भी जाती है तो 90% केसेस में इसमें सामान्य दवाइयों से या फिजियोथेरेपी से इलाज संभव है। 10% केस में अगर ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है तो अत्याधुनिक तरीकों से माइक्रोस्कोप अथवा दूरबीन अथवा किसी भी आधुनिक विधा के द्वारा इसका इलाज संभव है, जिससे मरीज पूर्णतः स्वस्थ हो सकता है।